Hello everyone इस वीडियो में हम आप लोगों को लिमिट ओडर के बारे में बताएंगें लिमिट ओडर कैसे काम करता है इस बारे में इस वीडियो में पूरे डिटेल्स में बात करेंगें सबसे पहले ओडर विंडो ओपेण करते हैं Buy order यहाँ पे है लिमिट ओडर market sl slm stop loss और stop loss market order तो आज हम limit order के बारे में आपको इस वीडियो में सिखाएंगे limit order के लिए limit select करिए और quantity जितना आपको quantity purchase करना है उतना feel कर देजे और जैसे भी price चल रहा है 80 रुपया 65 पैसा अगर आप market order अगर लगाएं तो 80 रुपया 60 पैसा में अभी 60 या 65 में आपका order execute हो जाएगा लेकिन आप अगर चाहते हैं कि bargain करना कि नहीं मुझे 80 रुपया 50 पैसे में ही चाहिए 15 पैसा कम में खरीदना है या 80 रुपय में चाहिए तो आप यहाँ पर order यहाँ पर सिर्फ 80 फिल कर दीजे अगर आप चाहते हैं कि 79 रुपीज में मिले जब एक रुपय साथ पैसे market गिर जाएगा जब यह 80 रुपय साथ पैसे जो अभी चल रहा है जब यह 79 रुपीज में जब आ जाएगा तो आपका order एक्जीक्यूट होगा नहीं तो order एक्जीक्यूट नहीं होगा और यहाँ पर 79 फिल करके click on submit और finally click on yes आपका order 79 रुपीज में जब market 79 पर आएगा तो आपका एक्जीक्यूट हो जाएगा नहीं तो एक्जीक्यूट नहीं होगा Thank you for watching